हेलो बच्चों, मेरा नाम है रितु मिश्रा। आज आपको हम हिंदी व्याकरण Vyom का फर्स्ट चैप्टर स्टार्ट करते हैं, यानी पाठ एक। पाठ एक का नाम है बेटा भाषा और व्याकरण। यानी भाषा और व्याकरण क्या होता है? हमारे जीवन में भाषा की बहुत आवश्यकता होती है, भाषा के साथ साथ व्याकरण की भी बहुत आवश्यकता होती है। यानी एक दूसरे के दोनों क्या है, जो हम भाषा बोलते हैं बेटा, भाषा तो ये हम व्याकरण के सहारे ही शुद्ध और अशुद्ध का ज्ञान कर पाते हैं। जैसे दिया हुआ है कि प्रारंभ से ही मनुष्य को अपने भाव और संवेदनाएँ एक दूसरे को प्रेषित करने की आवश्यकता रही है, किंतु पहले मनुष्य की भाषा अस्पष्ट और संकेतात्मक थी। पहले लोगों को जब ज्ञान नहीं था तो लोग क्या करते थे, संकेतों के माध्यम से अपनी वस्तुओं का क्या करते थे, पहचान करते थे। पहचानने में भी कभी-कभी अस्पष्टता होती थी। जैसे कोई पक्षी है, उनका नाम नहीं पता था। कोई मानव है, मानव का नाम नहीं। आज क्या है, विज्ञान इतना तेज़ी से बढ़ रहा है कि लोगों को हर प्रकार का ज्ञान होता चला जा रहा है। तो वह पशु पक्षियों की भांति विभिन्न ध्वनियों द्वारा अपनी भावनाओं का आदान प्रदान करता था। सभ्यता के विकास के साथ साथ उसे अपनी बात दूसरों के सामने अभिव्यक्त करने के लिए तथा दूसरों की बात समझने के लिए एक उन्नत साधन की आवश्यकता अनुभव हुई, जिसके फलस्वरूप भाषा का जन्म हुआ। बेटा कहा गया है, आवश्यकता ही आविष्कार की जननी होती है। आपने देखा जैसे ही आपके यहाँ कोविड नाइन्टीन आया, अर्थात कोरोना आया, तो कोरोना के आने से लोगों को लगा कि ये बहुत बड़ा रूप है। बेटा एक्चुअली है तो बहुत बड़ा रूप, लेकिन क्या है, इसका भी समाधान हुआ। वैक्सीन आई, क्योंकि वैक्सीन बनने में बेटा बहुत सारा समय लगता है, मतलब वो दो दिन का खिलवाड़ नहीं होता है, यानी चार से पाँच साल वैक्सीन बनाने में लग जाते हैं। लेकिन कोरोना का वैक्सीन बनाने में डेढ़ साल मैक्सिमम हम कह सकते हैं, डेढ़ साल टाइमिंग लगा। अभी तो हम ये नहीं कह सकते हैं कि वो 99% सक्सेस है, बट हाँ सक्सेस तो है। तो हमारे कहने का मतलब यहाँ है कि बेटा, तो जब आवश्यकता होती है तो हमारा धीरे धीरे आविष्कार हो जाता है। तो जैसे भाषा है, भाषा हम किसे कहते हैं, जो हमारी अभिव्यक्ति, जो हमारा ज्ञान होता है, जो ये हमारा ज्ञान होता है, हम उसको क्या करते हैं, बोल कर, सुन कर, पढ़ कर, लिख कर अपनी भावनाओं को और विचारों का क्या करते हैं, आदान प्रदान करते हैं। यानी किसी दूसरे के सामने प्रकट करते हैं और दूसरे की भावनाओं और विचारों को हम ग्रहण करते हैं, वही हमारा।
यानी बेटा है कि भाषा वह साधन है जिसके द्वारा हम अपनी अभिव्यक्ति बोलकर, सुनकर, पढ़कर अपनी भावनाओं और विचारों को आदान प्रदान करते हैं, वह भाषा कहलाता है। जैसे यहाँ पे देखिए नेताजी हैं और वो क्या कर रहे हैं, भाषण दे रहे हैं। लोग क्या कर रहे हैं बेटा, भाषण सुन रहे हैं। जो लोग हैं वो क्या कर रहे हैं, भाषण को सुन रहे हैं। तो ये देखिए भाषण का सुनना है ना यहाँ पे, यह भाषा के अंतर्गत आएगा। शिक्षक ने बच्चों को पढ़ाया तो यह भी भाषा के अंतर्गत आया, यानी शिक्षक की भाषा अब बच्चों को समझ में आ रही है, लेकिन पहले क्या था, ना तो शिक्षक का समझ था और ना ही बच्चों का समझ था। जब हमारे पास ज्ञान का अभाव था तो हम अस्पष्ट रहते थे। जैसे धीरे धीरे हमें व्याकरण का ज्ञान हुआ तो हमारी भाषा भी क्या हुई, शुद्ध हो गई। अब देखिए है भाषा के दो रूप होते हैं, भाषा के दो रूप होते हैं, मौखिक और लिखित। जैसे है हमारे घर में हम लोग अपने से बड़े या अपने छोटे लोगों से बातचीत कर।